देश में जब भी बदलाव आता है, वो बिहार में तुफान शुरू होता है, यहां से तुफान बाकी प्रदेशों में जाता है, यह बिहार जो है देश की राजनेती का नर्फ सेंटर है, यहां से ही शुरुआत होती है आज देश में विचारधारा की लड़ाई है एक तरफ नफरत, हिंसा, अहंकार और दूसरी तरफ महपत, भाईचारा और एक दूसरे की हिज़त जैसे मैंने यात्रा में कहा, अगर आप गटबंदन को समझना चाहते हो, एक लाइन में समझा जा सकता है, नफरत के बाजार में महपत की दुकान खोलते हैं हम इस देश में नफरत क्यों फैल रही है? ये नफरत का देश नहीं है, आप सब जानते हो आपके दिल में, हिंदुस्तान के नागरिकों के दिल में नफरत नहीं है, महपत है, प्यार है, एक दूसरे का आदर है तो सवाल उठता है, कि इस देश में नफरत क्यों फैल रही है? भाई और बेहनों, नफरत का सबसे बड़ा कारण देश में अन्याए है, अन्याए, युवाओं के किलाफ अन्याए, आप सब के किलाफ अन्याए, किसानों के किलाफ अन्याए, समाजिक अन्याए, आर्थेक अन्याए प्रधान मंत्री जी दो तीन बड़े अरब पतियों के लिए काम करते हैं दो तीन लोगों के लिए काम करते हैं उनका सोला लाक करोड रुपिया प्रधान मंत्री ने पिछले दस सालों में माव किया है मैं आप से पूछना चाहता हूँ उन्होंने हिंदुस्तान के किसान का कितना कर्जा माफ किया हिंदुस्तान के मजदूरों का कितना कर्जा माफ किया इसलिए देश में नफरत फैल रही है 40 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में है क्यूं? क्यूंकि BJP ने छोटे वियापारियों को, किसानों को, small और medium वाले बिजनसेस को नश्ट कर दिया है एक तरफ नोट बंदी की, दूसरी तरफ GST लागू की नतीजा ये हुआ, जो लोग इस देश को रोजगार देते हैं छोटे बिजनस वाले, small और medium बिजनस वाले, उन सब का काम बंद हो गया जहां भी देखो, बड़े बड़े उद्योग पतियों की मोनोपली बंदी है एक उद्योग पति के हाथ में हिंदुस्तान के सारे के सारे पोर्ट, एरपोर्ट, इंफ्रस्ट्रक्चर, डिफेंस की इंडेस्ट्री, सारे की सारी नरेन रिबोधी जी ने एक उद्योग पति को पकड़ा दी आप लोगों के लिए इस देश में कुछ नहीं बचा है, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, इस देश में पिछरी जात के कितने लोग है, कितनी अबादी है पिछरी जात की, 50% 50% दलितों के कितनी अबादी है? 15% आदिवासियों के कितनी अबादी है? 8% कितनी बनती है, वाई? कितनी बनती है? 73, 73% अब देखिए 73% में से हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कमपनियों में उनकी मालिकों की लिस्ट निका लिए आपको एक व्यक्ति नहीं मिलेगा 73% वाला उसके बाद मीडिया के मालिकों की लिस्ट निका लिए बड़े-बड़े बड़े-बड़े इनके जो पत्रकार हैं उनकी लिस्ट निकालिए आपको 73% में से एक नहीं मिलने वाला है उसके बाद प्राइवेट हस्पतालों के मालिकों की लिस्ट निकालिए स्कूल और कॉलेज जो चलाते हैं प्राइवेट स्कूल, प्राइवेट कॉलेज प्राइवेट उनिवर्सिटी उनकी लिस्ट निकालिए उधर आपको 70% का कोई नहीं मिलेगा उसके बाद जो हिंदुस्तान को नपे ब्यूरोक्राइट चलाते हैं इस वाले उनकी लिस्ट निकालिए उधर आपको तीन पिछले वर के लोग मिलेंगे टीन दलिट मिलेंगे और एक आदिवासी मिलेगा और अगर हिंदुस्तान की सरकार 100 रुपे खर्च करती है बजट में अगर 100 रुपे खर्च होते है तो 73% की 6% की 6 रुपे की भागिदारी बनती है तो ये जो 73% है और उसमें अगर आप जोड़ना चाहते हो तो गरीब जेनरल कास के लोगों को भी जोड़ लो इनके लिए इस देश में कोई रास्ता नहीं बचा है पहले क्या होता था पहले पब्लिक सेक्टर होता था उसमें गरीबों को रास्ता मिलता था नोकरी मिल जाती थी सरकार में रोजगार मिल जाता था जैसे बिहार में तेजेश्वी जी ने किया जैसे 36 गर में हमने किया करनाटक में तलंगाना में हम कर रहे हैं मगर नरेंद्र बोधी जी ने ये सारे के सारे रास्ते बंद कर दिये सेना में आप जाते थे वहाँ अगनीवीर लागू कर दिया अब देखना अगनीवीर लागू किया और अगनीवीर में पहली बार इस देश में दो तरीके के शहीद होंगे एक शहीद होगा उसको शहीद का दर्जा मिलेगा उसे पेंशन मिलेगी उसे कैंटीन मिलेगी और इसे गाउं में, शेहर में आधर मिलेगा दूसरा शहीद होगा, अगनीवीर होगा वो शहीद होगा, उसे शहीद का धर्जा नहीं मिलेगा उसको पेंशन नहीं मिलेगी उसको कैंटीन नहीं मिलेगी और उसको ट्रेनिंग भी सही नहीं मिलेगी एक तरफ चाइना के सैनिक, पाकिस्तान के सैनिक सालों की ट्रेनिंग लेते हैं और हमारे युवाओं को नरेंद मोदी छे महीने की ट्रेनिंग देने के बाद उनके सामने खरे करने की कोशिश कर रहा है नतिज़ा आप जानते हो मैं जादा नहीं बोलना चाहता हूँ क्योंकि लालू जी को बोलना है यह देखो लालू जी को बोलना है मगर मैं स्र deposit कहना चाहता हूँ बीजेपी के लोगों को गलत फेमी में नहीं होना चाहिए हम लोग BJP से RSS से नहीं डरते हमें कोई फरक नहीं पड़ता हम देश के लिए लड़ते हैं हम देश के लिए मरने के लिए त्यार है और हम BJP को RSS को यहां से हटा के इंडिया की सरकार बना कर दिखाएंगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहन नियाय का हक मिलने तक